हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले अपने दो थ्योरी के बारे में। पहली हमारी है Coulson and Moffitt's modification theory and दूसरी हमारी है sachse mohr theory. तो हम देख रहे थे अपना cycloalkane जो हमारा Pharmaceutical Organic Chemistry-2nd का Unit-5th है, मतलब लास्ट यूनिट है, उसका आज हम जो लास्ट लेक्चर देख रहे हैं, मतलब आज हमारी जो पीओसी सेकंड है वो पूरी की पूरी complete हो जाएगी फ्रेंड। तो अगर इसमें आपको कोई भी डाउट हो, कुछ भी नोट्स चाहिए हो, किसी की वीडियो चाहिए हो, तो आप कमेंट करके हमको बोल सकते हैं फ्रेंड। तो ये थ्योरी दोनों है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इससे पहले हमने एक थ्योरी cover की थी अपनी baeyer strain theory. तो जो हमारी baeyer strain theory है फ्रेंड, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरी है और उसी को मॉडिफाई करके या उसमें जो लिमिटेशन थी उनको ओवरकम करने के लिए हमारी ये दो थ्योरी दी गई है फ्रेंड। तो आप पहले इनको जाके जरूर देख लें, अगर आपने अब तक नहीं देखी हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या यहाँ पे आई बटन आपको मिल जाएगा उसमें। तो baeyer strain theory के मुताबिक उसको जो जो सुधार थे वो इसमें दी गई है। तो पहले हम समझते हैं अपनी Coulson and Moffitt's modification theory. तो हमारी अकॉर्डिंग टू बेयर थ्योरी क्या था कि हमारा जो सबसे ज़्यादा अनस्टेबल कंपाउंड है वो हमारा क्या है, साइक्लोप्रोपेन है। ठीक है फ्रेंड, अकॉर्डिंग टू उनके सबसे ज़्यादा अनस्टेबल ये है, फिर इससे ज़्यादा थोड़ा जो स्टेबल है वो हमारा साइक्लोब्यूटेन है, इससे ज़्यादा स्टेबल साइक्लोहेक्सेन है, सॉरी साइक्लोपेंटेन था इससे ज़्यादा अकॉर्डिंग टू बेयर, लेकिन एक्चुअल में होता ये ज़्यादा सबसे ज़्यादा स्टेबल है। तो ये हमारा था। तो यहाँ पे जो साइक्लोप्रोपेन और साइक्लोब्यूटेन है इनकी बात को हम यहाँ पे करेंगे। तो coulson और मॉफिट जो मॉडिफिकेशन, इसके अनुसार इन्होंने ये बोला कि जो हमारा साइक्लोप्रोपेन है ये एक्चुअल में सबसे ज़्यादा अनस्टेबल कंपाउंड क्यों होता है। बेयर के अकॉर्डिंग भी अनस्टेबल था, लेकिन यहाँ पे इन्होंने इसको थोड़ा सा मॉडिफाई किया, इसका नाम इसीलिए मॉडिफिकेशन थ्योरी है। तो उन्होंने सिर्फ हल्का सा इसको मॉडिफाई करके हमको ये बताया है कि ये हमारा जो है कंपाउंड वो सबसे ज़्यादा अनस्टेबल क्यों होता है। तो पहला तो ये है कि coulson Moffitt ने हमको इसमें हम क्या पता लगाएंगे कि हम स्टेबिलिटी को ही देखते हैं और ये देखेंगे कि हमारा why cyclopropane are most unstable. ठीक है फ्रेंड, पहली बात ये। दूसरा क्या है कि इसको हम बनाना बॉन्ड थ्योरी भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें जो हमारा बॉन्ड बनता है वो बनाना की तरह होता है, अभी हम देख लेंगे आगे। और दूसरा हम इसको बोलते हैं बेंट बॉन्ड थ्योरी। बेंट का मतलब होता है जैसे ये ट्विस्ट हल्का सा कर दिया, जैसे ये हमारी एक सिंपल लाइन है कोई सी, तो अगर इसको हम बेंट कर दें तो ये बेंट कुछ इस तरह से हो जाएगी। तो क्या है, कर्व हल्का सा आ गया, तो इसको हम बोलेंगे बेंट बॉन्ड। तो आप यहाँ समझ सकते हैं फ्रेंड क्या है कि जो हमारी लाइन है वो क्या है, बेंट। तो यहाँ पे जो हमारे बॉन्ड है वो सिंपली इस फॉर्म में फॉर्म होते हैं, जैसे कार्बन बॉन्ड कार्बन, लेकिन बेंट बॉन्ड का मतलब क्या है कि कार्बन और कार्बन के बीच जो हमारी फॉर्म होगी वो कुछ इस तरह से फॉर्म होती है। तो हम इसके बारे में भी आगे अभी पढ़ेंगे। तो ये हमारी दो बातें, इसलिए इसको हम बेंट बॉन्ड थ्योरी बोलते हैं और बनाना बॉन्ड थ्योरी बोलते हैं। ठीक है फ्रेंड, अब ये हमको बताना क्या था कि ये हमारा क्या करता है, स्टेबिलिटी ऑफ साइक्लोएल्केन को बताता है कि जो साइक्लोप्रोपेन है क्यों मोर स्टेबल है। अब इसका जो बेसिक है हमारा coulson Moffitt, फ्रेंड बहुत ही ध्यान से सुनना, केवल एक दो लाइन है जो आप समझ गए अच्छे से तो आपको पूरी थ्योरी आ जाएगी, नहीं समझे तो आप अटक जाएंगे। तो ये हमारी सिंपल इस चीज़ पे बेस है ये थ्योरी कि अगर कोई भी कंपाउंड है उसके जो ऑर्बिटल स्ट्रक्चर बनते हैं, ऑर्बिटल स्ट्रक्चर पहले आप जान लीजिए, जैसे ये हमारा कार्बन है, ये हमारा कार्बन है, इनके भी जो बॉन्डिंग है, तो जैसे ये हमारे ये इस तरह से जो हमारी बॉन्डिंग बनती है, तो ये वाले जो हमारे स्ट्रक्चर होते हैं, आपने ये देखा होगा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल स्ट्रक्चर हम यहाँ पे फॉर्म करते हैं। तो ये वाले जो स्ट्रक्चर है ना, इसको हम बोलते हैं ओवरलैपिंग, या आपने सुना भी होगा ओवरलैप करते हैं। तो ये हमारा कार्बन कार्बन ये सिग्मा सिग्मा बॉन्ड होता है, ये हमारा क्या है ओवरलैप कर रहा है। तो बेसिक थ्योरी अकॉर्डिंग टू ये थी कि greater the overlapping of atomic orbital stronger is the bond. ध्यान से समझिए कि जितनी ज़्यादा और जितनी अच्छी तरह से हमारी क्या होगी ओवरलैपिंग होगी कार्बन कार्बन बॉन्ड के बीच में, वो कंपाउंड का जो बॉन्ड होगा वो उतना ही ज़्यादा क्या होगा स्ट्रॉन्गर होगा। फिर से समझते हैं क्या है कि जो हमारी ओवरलैपिंग हो रही है ये, ये जितनी ज़्यादा अच्छी होगी, गुड होगी, ग्रेट होगी, उतना ही अच्छा हमारा क्या होगा वो बॉन्ड बनेगा। तो हमारी क्या है, हमको अगर स्ट्रांग बॉन्ड चाहिए, अगर हमको स्ट्रांग बॉन्ड चाहिए तो हमारी जो ओवरलैपिंग है वो क्या होनी चाहिए, बहुत ही ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए, गुड होनी चाहिए। तो आप यहाँ पे इस तरह समझिए कि ओवरलैपिंग है क्या, ये कार्बन का जो बॉन्ड हमारा है वो और इस कार्बन का बॉन्ड क्या है, ये आपस में अटैच हो रहे हैं एक ओवरलैपिंग के द्वारा, यही तो है ओवरलैपिंग। तो यहाँ पे ये समझिए कि अगर हमारे सिंपल ये समझिए ये कार्बन है, ये कार्बन है, तो ये अगर सिंपल ऐसे टच है तब तो ये आसानी से छूट जाएंगे, ठीक है। तो हम कह सकते हैं ये क्या है, हमारी पुअर ओवरलैपिंग है। अब ये थोड़े हम अच्छे से कनेक्ट कर दें तो ये इस तरह से कनेक्ट है, लेकिन फिर भी ये क्या होंगे, छूट जाएंगे। लेकिन अब अगर हम इन्हें इस तरह से कनेक्ट कर लें, आप देखिए ये ऐसे कनेक्ट हैं बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, तो हम इसको बहुत कोशिश करेंगे तब भी क्या है ये हमारे डिटैच नहीं हो रहे हैं, ये हमारे क्या है अटैच हैं। तब हम कहेंगे कि जो ये जुड़े हुए हैं ये क्या है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी ओवरलैपिंग है। अच्छी ओवरलैपिंग क्या हुआ, क्योंकि ये क्या हो रही है, छूट नहीं रही है, ये डिटैच नहीं हो रहे हैं, अच्छे से चिपके हुए हैं। तो जो गुड ओवरलैपिंग होगी तब हमारा क्या है, देखिए गुड ओवरलैपिंग है तो ये क्या है, टूट भी नहीं रहे हैं, तब हम कहेंगे गुड ओवरलैपिंग है तो वो जो बॉन्ड बनेगा वो हमारा क्या बनेगा, स्ट्रॉन्ग। ध्यान दीजिए गुड ओवरलैपिंग स्ट्रॉन्ग बॉन्ड, जितनी ज़्यादा अच्छी ओवरलैपिंग होगी उतना ही ज़्यादा हमारा क्या होगा, जो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है वो फॉर्म होगा। ठीक है फ्रेंड, अब यहाँ पे सिंपल आपको क्या समझना है कि जैसे ये हमारा कंपाउंड है तो ये वाले हमारे बॉन्ड होते हैं, ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, तो ये बॉन्ड है। तो ये बॉन्ड का जितना अच्छा और जितना स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होगा कोई कंपाउंड उतना ज़्यादा क्या होता है, स्टेबल। अब स्टेबिलिटी का मतलब मैंने आपको पहले ही बताया क्या था कि बॉन्ड का टूटना। जैसे ये हमारा सबसे अनस्टेबल कंपाउंड है, तब क्या होता है कि इसके जो कार्बन कार्बन के बॉन्ड है वो आसानी से टूट जाते हैं और रिंग ओपनिंग रिएक्शन दे देते हैं। लेकिन अगर ये जो बॉन्ड है ये हमारे स्ट्रांग हो जाए और ये हमारा कंपाउंड क्या हो जाए, स्टेबल, स्ट्रांग होंगे बॉन्ड, तब क्या होगा, ये बॉन्ड हमारे टूटेंगे नहीं, और बॉन्ड जब टूटेंगे नहीं तब क्या होगा, वो कार्बन की रिंग रिएक्शन नहीं देंगे और वो क्या होंगे, हमारे स्ट्रांग होंगे और इसको हम बोलेंगे स्टेबल। तो यहाँ पे आप सिंपल ये समझिए कि जितने ज़्यादा हमारे स्ट्रांग बॉन्ड फॉर्म होंगे कोई कंपाउंड उतना ही ज़्यादा क्या होगा, स्टेबिलिटी शो करेगा। मतलब आप सिंपल समझिए कि stronger bond is directly proportional to stability of that compound. यानी कि ये हमारा है तो अगर इसकी ये बॉन्ड है ये स्ट्रांग होंगे अगर, तो हमारी क्या है स्टेबिलिटी उतनी ही ज़्यादा होगी। तो आपने यहाँ दो बातें समझी, जो बेसिक है वही आप समझ लीजिए कि जितनी अच्छी ओवरलैपिंग, जितनी अच्छी हमारी ओवरलैपिंग हो रही है उतनी अच्छी हमारी क्या है बॉन्ड फॉर्म हो रहा है, स्ट्रांग बॉन्ड। और जितने अच्छे हमारे स्ट्रांग बॉन्ड है कोई कंपाउंड उतना ज़्यादा क्या होगा, स्टेबल होगा। ठीक है फ्रेंड, अब हम समझ लेते हैं स्ट्रॉन्ग बॉन्ड कौन से होते हैं और वीक बॉन्ड कौन से होते हैं। तो जैसे ये हमारा यहाँ पे मैंने बना रखा है, ये हमारा है कार्बन और ये हमारा है कार्बन, यहाँ होगा कार्बन सॉरी। तो ये कार्बन कार्बन के बीच क्या है, सिग्मा बॉन्ड फॉर्म हुआ है और सिग्मा बॉन्ड हमारा स्ट्रॉन्गर बॉन्ड होता है, ये आपको याद रखना है। और ये हमारा क्या है, कोवेलेंट बॉन्ड है। ध्यान से समझिए, सिग्मा बॉन्ड जो हमारा होता है वो क्या होता है, स्ट्रॉन्गर बॉन्ड होता है। और जो पाई बॉन्ड ओवरलैपिंग हो रही है ये हमारी क्या होती है, वीक बॉन्ड होती है। और ये हमारा फॉर्म कैसे होता है ये आप समझिए, जैसे ये कार्बन है सी एच टू वाला और ये कार्बन क्या है सी एच टू। तो इसकी अगर बॉन्डिंग मैं सिंपल बनाता हूँ तो ऐसे ऐसे बनता है और ये हमारा क्या है ऐसे ऐसे। अब इसकी ओवरलैपिंग अगर की जाए तो क्या फॉर्म होता है, कार्बन का हमारा इस तरह एक बॉन्ड आता है और इधर से क्या जाता है इस तरह। और जो हमारे ये, ये वाली जो साइडवेज ओवरलैपिंग होती है वो इस तरह से होती है, एक ये आ गया, ये आ गया, फिर इसकी इसके साथ और इसकी इसके साथ। ये हमारे हाइड्रोजन दिखाते हैं साइडवेज ओवरलैपिंग। और ये हमारी सिंपल होती है एंड ऑन एंड ओवरलैपिंग, जो हमारी सिग्मा बॉन्ड ओवरलैपिंग होती है। अब देखा जाए तो ये हमारी सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होती है। जो हमारी सिग्मा बॉन्ड है वो हमारी क्या है, स्ट्रॉन्गर है। और जो हमारी पाई बॉन्ड वाली है वो हमारी क्या है, वीक है। ये आपको याद रखना है, क्योंकि यहाँ पे जो ओवरलैप नहीं कर रहे हैं ये केवल क्या है, कनेक्ट हैं। तो ये हमारी क्या है, पुअर ओवरलैपिंग बोलेंगे हम। और मैंने आपको पहले ही बोला जितनी अच्छी ओवरलैपिंग उतना ही कंपाउंड क्या होगा, बॉन्ड स्ट्रॉन्गर होता है। यहाँ तो पुअर ओवरलैपिंग है, ओवरलैपिंग बहुत खराब है, तो हमारा जो बॉन्ड होगा ये भी क्या होगा, वीक होगा। तो हमारा बॉन्ड क्या होगा, वीक। अब यहाँ पे क्या है, ओवरलैपिंग देखिए बहुत अच्छे से हो रही है, जो हमारा एक्सेस है उस पर बिल्कुल सीधी हो रही है। तो हमारे यहाँ पे जो ओवरलैपिंग अच्छी हो रही है, ये ओवरलैपिंग हमारी अच्छी हो रही है, इस वजह से क्या है, गुड ओवरलैपिंग बराबर स्ट्रॉन्ग बॉन्ड, और स्ट्रॉन्ग बॉन्ड वगैरह क्या है, स्टेबिलिटी उतनी अच्छी। अब होता क्या है, अब एक्चुअल हमारा मेन कंसेप्ट आता है, ये हमारा क्या है, बेस किस पे डिपेंड है। अब मेन कंसेप्ट हमारा coulson और मॉफिट्स का ये आता है कि जो हमारा जैसे नॉर्मल प्रोपेन है तो यहाँ पे हमारा बॉन्ड एंगल कितना होना चाहिए था, 109 डिग्री और 28 मिनट। लेकिन जो साइक्लोप्रोपेन होते हैं ना, इसमें हमारा bond angle simple sigma bond बनता ही नहीं है ना, सिग्मा बॉन्ड हमारा बनता ही नहीं है। सिग्मा बॉन्ड स्ट्रांग है ना, सिग्मा बॉन्ड नहीं बनता, तो बनता क्या है, इसमें हमारा फॉर्म होता है बेंट बॉन्ड। बेंट मतलब थोड़ा स्ट्रेच, मुड़ा हुआ। कैसे, जैसे ये समझिए, ये हमारा कार्बन है, ये हमारा एक्सिस गया, ये कार्बन अटैच है। अब इसमें बॉन्ड कैसा फॉर्म होता है, एक्सिस से थोड़ा ऊपर, जैसे इस तरह से, और ये हमारा क्या है, इस तरह से फॉर्म होता है। तो देखिए एक्सिस तो हमारी ये रह गई ना, तो हमारा इसका जो मेन एक्सिस क्या आ रही है, ये आ रही है। तो आप अगर इसको सीधा इस तरह से देखें तो हमारा ये वाली जो लाइन है एक्सिस वो इस तरह से फॉर्म हो रही है, तो हम इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, बेंट बॉन्ड। और ये हमारा क्या बना है, बेंट बॉन्ड। और जो हमारा बेंट बॉन्ड है ना, ये हमारा क्या होता है, सिग्मा से बहुत ही ज़्यादा वीक होता है, मतलब सिग्मा से कम होता है लेकिन पाई बॉन्ड से स्ट्रांग होता है। अब हमारा जो स्ट्रांग अगर हमको कंपाउंड चाहिए था तो हमको सिग्मा बॉन्ड वाली वो चाहिए थी ओवरलैपिंग, लेकिन हमारे यहाँ पे हो कौन सी रही है, बेंट बॉन्ड, जो हमारी एक अलग ही तरीके की निकली है। तो हमारे यहाँ पे क्या हो रही है, बेंट बॉन्ड। और बेंट बॉन्ड बनने की वजह से हमारा यहाँ पे जो ओवरलैपिंग जो हमारी है वो क्या हो रही है, पुअर है। यहाँ पे पुअर ओवरलैपिंग, पुअर ओवरलैपिंग की वजह से हमारा जो क्या होगा, वीक बॉन्ड फॉर्म होंगे। वीक बॉन्ड हमारे बेंट बॉन्ड वीक बॉन्ड होते हैं, यानी इंटरमीडिएट है, ये इससे कम है और इससे ज़्यादा है। और वीक बॉन्ड हमारे होने की वजह से इंटरमीडिएट मतलब इसके मुताबिक इंटरमीडिएट है, वैसे वीक है। और वीक की वजह से हमारी क्या है, स्टेबिलिटी जो है वो क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। जो मैंने अभी आपको बताया था कि जितनी अच्छी ओवरलैपिंग उतना ज़्यादा स्ट्रांग, उतना ज़्यादा स्ट्रांग, उतना ज़्यादा स्टेबल, और जितनी कम ओवरलैपिंग उतनी कम स्ट्रांग बॉन्ड, और जितने कम स्ट्रांग बॉन्ड उसकी स्टेबिलिटी उतनी ही कम। इस वजह से हमारे जो साइक्लोप्रोपेन होते हैं वो हमारे क्या होते हैं, अच्छे से रिंग ओपनिंग रिएक्शन दे देते हैं, क्योंकि वो क्या होते हैं, अनस्टेबल होते हैं। अनस्टेबल क्यों होते हैं, क्योंकि उनका जो वीक बॉन्ड है वो क्या हो रहा है, वीक बॉन्ड फॉर्म हो रहा है इंटरमीडिएट, और वो हमारा सिग्मा से कम स्ट्रॉन्गर है। अब यहाँ पे आप देखिए तो मैंने कार्बन के तीनों बना रखे हैं, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो कुछ इस तरह से फॉर्म हो रहा है, यानी कि अगर मैं यहाँ बनाऊँ ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, तो यहाँ देखिए ये इस तरह से हम इसकी वो बनाएंगे एक्सेस, तो ये हमारी क्या है, बेंट बॉन्ड है थोड़ी कर्व फॉर्म में, इसलिए इसको बेंट बॉन्ड थ्योरी बोलते हैं। दूसरा अगर देखें तो ये हमारा बनाना की शेप में थोड़ा थोड़ा आएगा, अगर आप घर पे बनाना वगैरह ऐसे रख के देखेंगे तो इसी फॉर्म में आएंगे, इसलिए इसको हम बोलते हैं बनाना बॉन्ड थ्योरी भी। सिंपल है फ्रेंड्स। अब यहाँ पे ये हमारा क्या हो गया, एग्जांपल हमने साइक्लोप्रोपेन का देख लिया। तो यही इसका रीजन होता है कि साइक्लोप्रोपेन में हमारी क्या होती है, पुअर ओवरलैपिंग होती है, जिससे हमारा बीकर बॉन्ड बनता है, जिस वजह से हमारी स्टेबिलिटी कम हो जाती है। और स्टेबिलिटी कम का मतलब क्या है, वो कंपाउंड अनस्टेबल है, और अनस्टेबल मोस्ट अनस्टेबल है, तो वही यहाँ पे हो रहा है। Due to formation of bent bond हमारा साइक्लोप्रोपेन क्या है, बीकर बॉन्ड फॉर्म करता है। अब यहाँ पे जो बॉन्ड एंगल है ना, इसकी वजह से हमारा 104 डिग्री पहुंच जाता है। ये बस एक बात उन्होंने कही थी कि हमारा जैसे ये देखिए, ये हमारा फॉर्म हो गया यहाँ पे, तो हमारा जो एंगल एक्स था ये आ गया, यहाँ पे ये आ गया, तो जो हमारा ये वाला बॉन्ड बनेगा यहाँ पे, ये हमारा 104 डिग्री बनेगा। सिंपल है फ्रेंड, और कुछ नहीं है यहाँ पे हमारे, सिंपल। अब हम अपनी दूसरी थ्योरी समझते हैं, वो हमारी है सेक्स सॉरी sachse mohr theory, और इसको हम बोलते हैं theory of strainless ring. तो अगर फ्रेंड्स आपको इसमें ऊपर वाली में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट में बोल सकते हैं, अगर नहीं समझ आई हो। सिंपल ओवरलैपिंग का कंसेप्ट था। अब ये हमारी है sachse mohr theory. तो इन्होंने क्या बताया, तो हमारी according to Baeyer strain theory क्या था कि उन्होंने साइक्लोपेंटेन तक हमारी जो स्टेबिलिटी ऑर्डर था वो क्या बताया था, ठीक बताया था। मतलब उनके अकॉर्डिंग जो हमारे थे ये सबसे ज़्यादा अनस्टेबल, ये सबसे ज़्यादा अनस्टेबल, फिर ये सबसे ज़्यादा अनस्टेबल, फिर ये। लेकिन यहाँ पे उल्टा होता है, ये हमारा क्या होता है, स्टेबल होता है।
यही तो होता है, इससे ज़्यादा ये हमारा स्टेबल होता है एक्चुअल में। तो हमारा साइक्लोपेंटेन तक हमारी जो थी baeyer strain theory वो ठीक थी। तो इसके बाद की जो हमारी साइक्लोहेक्सेन और साइक्लोहेक्सेन से ऊपर के जो मेंबर थे उसकी स्टेबिलिटी को भी तो कचना था ना, तो उसी स्टेबिलिटी को बताया है हमारे sachse mohr theory ने, ठीक है। इसको हम बोलते हैं theory of strainless ring, जिसको हम अभी समझ लेंगे। तो यही हमारा कंसेप्ट है कि हमारी बेस्ड किस पे है, इट मतलब tell about the stability, explain the stability about the cyclohexane and the higher member of cycloalkanes, जो साइक्लोएल्केन के हायर मेंबर है उनको। तो इनके मुताबिक कहना क्या था, तो हमारी जो बेयर स्ट्रेन थी उनके मुताबिक क्या है कि कोप्लेनर थे। कोप्लेनर का मतलब समझ लेते हैं टू डी डायमेंशनल थे। जैसे हमारे ये समझिए कि ये हमारे है जो साइक्लोहेक्सेन है, सॉरी, तो साइक्लोहेक्सेन का हमारा एंगल क्या था, 120 डिग्री है, और 120 डिग्री हमारा होना चाहिए 109 डिग्री 28 मिनट, जिस वजह से यहाँ पे क्या लग रहा था, हमारा स्ट्रेन फॉर्म हो रहा था। स्ट्रेन वही वाला हमारा इस तरह से होना चाहिए, तो ये वाला जो बॉन्ड है ये हमारा क्या स्ट्रेन फॉर्म हो रहा था। लेकिन इन्होंने क्या बोला sachse mohr theory ने कि ये जरूरी थोड़ी है कि जो हमारे हायर एल्केन्स हैं वो हमारे टू डी स्ट्रक्चर में हो, मतलब कोप्लेनर में हो, क्या पता वो थ्री डी में हो, क्या पता वो और भी एक से ज़्यादा प्लेन में लाई कर रहे हो। तो उन्होंने इसी के बेस पे कि एक कोप्लेनर नहीं होती है, इसी के बेस पे उन्होंने क्या दी, अपनी थ्योरी दी। और उन्होंने सिंपली ये बोल दिया कि cycloalkane are not in a plane, वो कोप्लेनर नहीं होते, cycloalkanes are not in a plane, और साइक्लोएल्केन प्लेन में नहीं होती हैं। इस वजह से उन्होंने कहा जो हायर मेंबर होते हैं वो ring can free from strain, मतलब वो स्ट्रेन उन पे फॉर्म ही नहीं होता है, और स्ट्रेन फॉर्म नहीं होता है तो वो क्या होते हैं, हमारे स्टेबल कंपाउंड होते हैं। क्योंकि अनस्टेबिलिटी हमारी क्यों थी साइक्लोएल्केन पे, जो हमारा स्ट्रेन फॉर्म हो रहा था उसकी वजह से थी। अब इन्होंने बोल दिया कि उस पर कोई स्ट्रेन फॉर्म हो ही नहीं रहा है। स्ट्रेन फॉर्म क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि उन्होंने क्या किया, थ्री डी में उनको मेंटेन कर दिया। जैसे आप ये समझिए ये हमारा 120 डिग्री यहाँ पे आ रहा है, लेकिन अब उन्होंने क्या किया, इसको एक अलग फॉर्म दे दी। दो फॉर्म में इन्होंने बनाया इसको, एक चेयर फॉर्म बनाई और एक बनाई उन्होंने बोट फॉर्म। जैसे आप यहाँ समझिए ये, ये हमारी है चेयर फॉर्म, तो एक कार्बन ये, एक कार्बन ये, एक कार्बन ये, तीन, फिर चार पाँच छः, तो उन्होंने छः कार्बन को कुछ इस शेप में रखा और ये हमारे क्या थे, थ्री डी शेप है, दो इसमें डायमेंशनल है, एक हमारे ये, एक हाइड्रोजन इधर है अलग प्लेन में, ये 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 अलग प्लेन में, और हमारे इस तरह से ये कुछ अलग अलग प्लेन में फॉर्म किए गए। यहाँ पे हमारी बोट फॉर्म है, यहाँ पे भी हमारे अलग अलग प्लेन में रखा गया, एक ऊपर रखा गया, एक नीचे रखा गया, एक ऊपर रखा गया, एक नीचे रखा गया। इससे क्या हुआ, हमारे जो एंगल था, एंगल हमारा क्या हो गया, चेंज हो गया, और हमारा एंगल क्या पहुंच गया अपना 109 डिग्री 28 मिनट, उसने क्या कर लिया, रिटेन कर लिया, मतलब एंगल उसने अपना 109 डिग्री को वापस ले लिया। तो ये हमारा सिंपल इनके थ्योरी के अनुसार ये था, और इसीलिए इसको बोलते हैं theory of strainless ring. मतलब इन्होंने ये बताया कि स्ट्रेन होता ही नहीं है, क्योंकि वो हमारे क्या है, प्लानर नहीं है। और प्लानर नहीं है तो वो अपने आप को एक से ज़्यादा प्लेन में डायमेंशन में कर सकते हैं। कंफ्यूजन तो नहीं है तो आप सिंपल ये देखिए, जैसे हमारा क्या होता है, एक एक्स एक्सिस होता है, एक वाई एक्सिस होता है, एक जेड एक्सिस होता है, ठीक है। तो जो हमारे बेयर थे उनके अकॉर्डिंग जो एक्स और वाई में होगा, जो होगा हमारा सिंपल किसमें होगा, एक्स और वाई में होगा ये। तो यहाँ पे हमारा 120 आता था, लेकिन इन्होंने बोला कि एक कंपाउंड हमारा जेड की तरफ भी हो सकता है, और जेड की तरफ हो सकता है तो उन्होंने एक थ्री डी स्ट्रक्चर की फॉर्म में हमारा ये फॉर्म दी, चेयर फॉर्म और बोट फॉर्म। और इस वजह से क्या हुआ, हमारा जो एंगल था वो 104 पे वापस पहुंच गया। जैसे आप सिंपल समझिए ये पेन है, तो अगर मैं इसके साथ कोई और पेन अटैच कर दूं तो ये हमारा है। तो अगर मैं कहूं कि ये हमारी कितनी 90 डिग्री पे है, लेकिन अगर मैं चाहूं इसको मैं थोड़ा बेंड कर दूं तो ये हमारा कितना हो गया, कम हो गया। लेकिन अगर आप एक एंगल से यहाँ से देखेंगे तो आपको क्या लग रहा है, ये वापस 90 पे लग रहा है ना, लेकिन एक्चुअल में देखा जाए कितना है, मतलब कम एंगल है, 90 नहीं है। लेकिन यहाँ पे देखो फिर से, तो ये हमारा क्या है, इन्होंने केवल इसका लाइफ प्लेन ही चेंज कर दिया। जो हमारा प्लेन है वो प्लेन नहीं रखा, इस वजह से क्या हुआ, थ्योरी ऑफ स्ट्रेनलेस इसको यही बोलते हैं कि इसमें स्ट्रेन फ्री कर दिया उन्होंने। और जब स्ट्रेन फ्री कर दिया तो हमारे जो कंपाउंड थे वो क्या हुए, हमारे स्ट्रेन फ्री हो गए, तो उन पर कोई भी प्रेशर नहीं रहा, तो वो हमारे क्या हो गए, स्टेबल हो गए। हमारे अनस्टेबिलिटी क्यों शो कर रहा था, स्ट्रेन पड़ रहा था उन पर, इस वजह से, और उन्होंने क्या है, स्ट्रेन ही नहीं है। अब उन्होंने दो नॉन प्लेनर दिए थे, एक दिया था फोल्डेड फॉर्म में, एक दिया था पकड़ फॉर्म। फोल्डेड वही फोल्ड कर दो किसी चीज़ को, पकड़ हमारा फूल की तरह होते हैं, जो जैसे फूल के गुच्छे वगैरह होते हैं उस तरह से होता है। तो उन्होंने यहाँ पे दो दिए थे, चेयर फॉर्म, बोट फॉर्म। अब उनके मुताबिक यहाँ पे भी जो हमारा चेयर फॉर्म है वो हमारा ज़्यादा स्टेबल होता है बोट फॉर्म के मुकाबले। सिंपल है friend, chair form of cyclohexane is more stable than boat form. ये भी कभी-कभी दो मार्क्स में क्वेश्चन पूछ लेते हैं। जैसे इसमें क्योंकि चेयर फॉर्म में हमारे दो पोजीशन होती हैं, एक एक्सियल पोजीशन, एक इक्वेटोरियल पोजीशन। एक्सियल यानी कि परपेंडिकुलर टू द प्लेन, जैसे इसके प्लेन के परपेंडिकुलर यानी कि वही एक ये है, ये प्लेन के परपेंडिकुलर और एक इसके परपेंडिकुलर। तो ये हमारी क्या है, एक ये परपेंडिकुलर हो गया और एक ये परपेंडिकुलर हो गया। थ्री डी बेस में है इसलिए कभी शायद मैं आपको दिखा दूंगा कभी थ्री डी का अगर मुझे मिलते हैं कुछ तो। तो ये हमारा सिंपल है, इस तरह से इन्होंने दी कि इन्होंने थ्री डी स्ट्रक्चर में इसको कन्वर्ट करके उन्होंने क्या किया, इसके एंगल को बता दिया कि वो क्या है 109 तक ऑटोमेटिक अपना रिटेन कर रहा है, उस पर कोई भी स्ट्रेस नहीं है। इस वजह से जो हमारे बाद के थे साइक्लोहेक्सेन और इससे ऊपर के जो है वो हमारे क्या है, स्टेबल है और वो हमारी रिंग ओपनिंग रिएक्शन नहीं देते। आई होप आप लोगों को ये समझ आ गया होगा, सिंपल सी रिएक्शन है। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट हो फ्रेंड्स तो आप कमेंट करके हमको पूछ सकते हो। सारा कुछ हमारा कवर हो चुका है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का, बहुत जल्द इसके हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वगैरह भी लेके आते रहेंगे। तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट नेक्स्ट सब्जेक्ट में, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.